बच्चों, आज हम अपनी सेवेंथ की बुक से एक और नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे and the name of the chapter is The Bear Story. ये स्टोरी है एक लेडी, उसके बेयर और उसकी कुक के बारे में। एक ऐसे बेयर की स्टोरी है ये जो बहुत ही फ्रेंडली है सभी के साथ, एनिमल्स हों, बीस्ट हों, मैन हो, चिल्ड्रन हो, सभी के साथ वो जो बेयर है वो फ्रेंडली है। He was very amiable और एक वेजिटेरियन बेयर है, बहुत ही प्यारा बेयर है, सारी बातें मानता है। तो आज हम इस कहानी में एक बेयर के बारे में जानेंगे। चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं।
Students, it was several years ago when this lady found a bear in the forest. ये बहुत सालों पहले की बात है जब इस लेडी को एक बेयर एक जंगल में मिला। अब किस तरह से मिला देखिए। It was half dead of hunger, so small and helpless that it had to be brought up on the bottle by the lady and the cook. Students, जब लेडी को बेयर मिला उस time he was half dead of hunger, भूख से लगभग वो हाफ डेड था, भूख से मरने वाली उसकी कंडीशन थी। बहुत ही स्मॉल, छोटा था, हेल्पलेस था और उस लेडी ने और उसकी कुक ने इसको बोतल से फीड करके बड़ा किया। जैसे हम एक छोटे बच्चे को बोतल से फीड करते हैं ना, ठीक उसी तरह से लेडी ने बेयर को बोतल से फीड करके बड़ा किया। ये काफ़ी पहले जब इसको मिला था उस टाइम की बातें बताई जा रही हैं। चलिए आगे देखते हैं। Now he had grown up to a big bear, so big and strong that he could have slain a cow and carried it away between his two paws if he wanted to. Students, पहले जो बात बताई गई है वो तो काफ़ी सालों पहले की बात बताई गई है, लेकिन अब जो वही जो छोटा बेयर था, भालू था, अब वो बहुत बड़ा हो चुका है और इतना बड़ा और इतना स्ट्रांग हो चुका है कि वह किसी भी गाय को मारकर और अपने दोनों पंजों में फंसाकर उसको आगे खींचकर ले जा सकता है। But he was the most amiable bear who would never dream of harming anybody. Anybody, is it man or beast, यानी कि कोई भी इंसान हो या जानवर हो, किसी को भी ये हार्म पहुंचाने के लिए, नुकसान पहुंचाने के लिए ये सोच भी नहीं सकता है। और जो ये भालू है बहुत ही एमिएबल मीन्स बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली है, बहुत ही प्यारा भालू ये था।
He used to sit outside his kennel and look at cattle grazing in the field nearby. Students, वो हमेशा अपनी कैनल के बाहर ही बैठा रहता था। Kennel means a house of pets, यानी कि डॉग के लिए जो घर होता है उसको कैनल बोला जाता है। उसके बाहर हमेशा बैठा रहता था और उसके बाद जो गाय सब चर रही होती थी फील्ड में, उनको ये बड़े ही प्यार से आराम से देखता रहता था। The children used to ride on his back and had more than once been found asleep in his kennel between his two paws. बच्चे इसकी पीठ के ऊपर राइड करते थे, घूमते थे, फिरते थे, मस्ती करते थे और ऐसा बहुत बार देखा गया है कि इसके कैनल में जब ये बैठा रहता था तो वहाँ इसके दोनों पंजों के बीच में बच्चे सोए हुए भी मिल जाते थे। यानी कि कहने का ये मतलब है कि ये जो बेयर था ये बहुत ही प्यारा, very amiable, very friendly bear था। The three dogs loved to play all sorts of games with the bear, pull his ears and tease him in every way, but he did not mind. Students, यहाँ पर बताया गया है कि जो थ्री डॉग्स हैं वो भी इसके साथ अलग-अलग तरह के गेम्स खेलना पसंद करते थे, इसको टीज़ करते थे, अलग-अलग तरह से परेशान करते थे, इसके कानों को भी खींचते थे, बट ये कभी भी परेशान नहीं होता था, ये उनके साथ बिल्कुल आराम से खेलता था। He had never tasted meat, इसने कभी भी मीट को टेस्ट नहीं किया था। इसका ये मीनिंग हुआ बच्चों, he was a vegetarian bear. He ate the same food as the dogs. जो पेट्स हैं, जो डॉग्स हैं खाना खाते हैं, वही खाना ये बेयर भी खाता था। For example bread, potato, cabbage, turnip, इस तरह के वेजिटेरियन आइटम्स ही ये खाता था। If bears get a chance to be vegetarian, having fruits is what they like the most. अगर बेयर को वेजिटेरियन होने का चांस मिलता है तो उसको फ्रूट्स ही सबसे ज़्यादा पसंद आते थे और इस बेयर को एप्पल सबसे ज़्यादा पसंद थे। He like apple very much. In autumn, he used to sit and look with wistful eyes at the ripening apples in the orchard. Unable to resist the temptation, he used to climb the tree and get handful of them. He also had a difficulty about the beehives. Students, यहाँ पर बताया हुआ है कि the bear was fond of apples, उसको यानी कि एप्पल्स बहुत ज़्यादा पसंद थे और उसको हनी भी, शहद भी बहुत ज़्यादा पसंद था। But now he had learned that it was against the law, as he had been punished for this by being put on chain for 2 days. So he kept his small eyes wide open for any apple that fell on the ground. Students, what happened? अब उस बेयर को पता चल चुका था कि पेड़ के ऊपर चढ़ना और हनी लेना ये उसको रूल के अकॉर्डिंग नहीं है, उसको ये नहीं लेना है क्योंकि उसको पनिश किया जाता था। जब भी वो कोई गड़बड़ करता था उसको पनिश किया जाता था, चेन से टू डेज़ के लिए बांध दिया गया था। अब वो समझ गया था और इस तरह से वो अपनी छोटी छोटी आंखों को खोलकर एप्पल का वेट करता था कि जो भी एप्पल ग्राउंड में नीचे गिरेगा उसको वो खाएगा और ट्रीज़ के ऊपर नहीं चढ़ना है। ये वो बात समझ चुका था। Mistress used to go to see her married sister who lived on the other side of mountain lake. It was an hour's walk through the dense forest. Students, यहाँ पर संडेज की बात की गई है। हर संडे को जो बेयर की मिस्ट्रेस थी वो लेडी अपनी मैरिड सिस्टर जो माउंटेन लेक के दूसरे साइड रहती थी उससे मिलने जाती थी और ये एक घंटे का रास्ता होता था, वो फॉरेस्ट से होती हुई वहाँ हर संडे को जाती थी। So the bear was put on chain on Sundays because the mistress did not want him to undergo all the temptation in the forest. Students, इसलिए हर संडे को बेयर को चेन से बांध दिया जाता था और उसकी मिस्ट्रेस नहीं चाहती थी कि वो फॉरेस्ट में जाए, वहाँ पर फिर से इसको टेम्पटेशन हो, कोई लालच आए किसी एनिमल को देख के या बी हाइव्स को देख के, एप्पल्स को देख के, कोई भी इसको लालच आए, इसलिए वो अपने साथ अपनी सिस्टर के घर बेयर को कभी भी नहीं ले जाती थी और घर पर ही चेन से बांधकर चली जाती थी और ये चीज़ हर संडे होती थी। The bear quite well knew what Sundays meant. With a friendly tap on his head, he was promised an apple on her return. Students, bear को भी बिल्कुल आराम से समझ आने लग गया था कि संडे आखिर है क्या, क्योंकि उसको हर संडे को उसके हेड के ऊपर प्यार से हैंड से टैप मिलता था। वो हाथ अच्छे से हाथ फैलाकर प्यार से इसकी मिस्ट्रेस जाती थी और बेयर को एक प्रॉमिस भी किया जाता था कि अगर वो अच्छे से रहेगा तो वापस आकर उसको एक एप्पल मिलेगा। जैसे कई बार हम बच्चों को भी बोलते हैं ना, अगर तुम एक अच्छा काम करोगे, कुछ भी अच्छे से रहोगे तो हम आपको कुछ चीज़ देंगे। तो इसी तरह से बेयर की मिस्ट्रेस भी इससे प्रॉमिस करके जाती थी कि अगर वो अच्छे से रहेगा पीछे से तो उसको वापस आकर एक एप्पल दिया जाएगा। One Sunday, the lady chained the bear as usual and was halfway through the forest. The lady suddenly heard the cracking of a tree branch on the winding footpath behind her. She looked back and was horrified to see the bear coming along full speed. Students, एक संडे को क्या हुआ कि लेडी ने बेयर को चे, चेन से बांधा और वो अपने हाफ आधे रास्ते तक ही फॉरेस्ट में गई थी कि उनको अचानक से पेड़ों की आवाज़ आने लगी, थोड़ा सा शोर सुनाई देने लगा और जैसे ही उसने पीछे से पीछे मुड़कर देखा और वो डर गई। उन्होंने क्या देखा कि जब वो आधे रास्ते ही जंगल में पहुंची थी, उनके पीछे पीछे ही बेयर आ चुका था, बिल्कुल उसके पीछे पीछे ही वो पहुंच चुका था।
In a minute bear had joined her panting and sniffing. Students, एक मिनट में ही बेयर ने उसको ज्वाइन कर लिया था। पेंटिंग मीन्स हाफना और स्निफिंग मीन्स सूंघना, और उसके बाद वो बहुत ही ज़्यादा हाफ रहा था और उसको सूंघ रहा था। The lady was angry and she was already getting late for lunch. उस लेडी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था और वो पहले से ही लंच के लिए लेट हो रही थी। She did not want the bear to come with her, और वो बिल्कुल नहीं चाहती थी कि बेयर उनके साथ उनके पीछे पीछे ही आए। She told him in her serious voice to go back at once, menacing him with her parasol. Students, उसने बहुत ही अपनी तेज गुस्से में डांटने वाली आवाज़ से उसको डांटा कि वो घर वापस चला जाए। मिनेसिंग मीन्स बीट, यानी कि उसको पिटाई भी करी उसने। पैरासोल उसके हाथ में एक छोटा सा अम्ब्रेला था, उससे उसकी पिटाई भी की। The bear did not want to go back, he kept on sniffing at her. और जो भालू था, बेयर था, वो बिल्कुल वापस नहीं जाना चाहता था और वो उसको कॉन्टिन्यूसली ही स्निफ सूंघता ही जा रहा था। On seeing that the bear had lost his new collar, she got more angry. इसके बाद लेडी ने क्या देखा कि बेयर के जो नेक में, जो गले में उसके जो कॉलर था डॉग के, उसने वो भी मिसप्लेस कर दिया है, कहीं गुम कर दिया है। तो उस लेडी को और ज़्यादा गुस्सा आया और वो बार-बार यही चाह रही थी कि जो बेयर है वो वापस चला जाए, लेकिन बेयर वापस नहीं जा रहा था। She hit him on the nose with her parasol so hard it broke in two. Students, lady ने बेयर को इतना ज़ोर से फिर से मारा उसके नोज पर अपने अम्ब्रेला से कि उसी के ही टू पीसेस हो गए। He stopped again, shook his head and opened his big mouth as if he wanted to say something. वो वहीं पर रुक गया और अपना सिर हिला रहा था और बेयर अपना माउथ ऐसे ओपन कर रहा था, उसने अपना बहुत ही बिग माउथ ओपन किया जैसे वो कुछ कहना चाह रहा हो, और मे बी वो यही कहना चाह रहा होगा कि वो भी साथ ही जाएगा। Then he turned round and began to shuffle back the way he had come and looked back at the lady. Students, इसके बाद बेयर वापस घर चला गया। Lady came back in the evening and found the bear at his usual place outside his kennel. Now students, what happened? Evening में लेडी वापस अपने घर आई और उसने क्या देखा कि कैनल के बाहर ही हमेशा की तरह बेयर बैठा हुआ था। The lady was still angry, और अभी भी वो उसके साथ गुस्सा थी, एंग्री थी। She went up to him and began to scold him severely and said that he would be chained for two more days. Students, वो बेयर के पास गई और वहाँ पर उसको दोबारा फिर से डांटा। और क्या होता था, जब भी बेयर से कुछ भी कोई लो टूटता था या कुछ भी कोई प्रॉब्लम क्रिएट उससे हो जाती थी तो उसको एक ही पनिशमेंट मिलती थी और वो पनिशमेंट क्या थी, उसको चेन से बांध दिया जाता था। तो आज भी लेडी ने उसको बोला कि तुझे, तुम्हें दो दिनों के लिए फिर से चेन से बांध दिया जाए। Now students, what happened next? What are you scolding him for, Mrs., said the cook. He has been as good as gold the whole day, bless him. He has been sitting here quite still on his haunches, as meek as an angel, looking the whole time towards the gate for you to come back. Students, इसके बाद लेडी की जो कुक थी उसने लेडी को बोला कि आप इसको बार-बार मत डांटो, ये तो बहुत ही अच्छा है, वेरी नाइस चाइल्ड, बिल्कुल एंजल की तरह है, ये यहीं पर ही बैठा हुआ है। हाउंचेज मीन्स थाइज, ये यहीं पर ही बैठा हुआ है और पूरे दिन गेट की तरफ ही आपके लौटने का इंतज़ार कर रहा है और हमेशा के लिए ही यहाँ पर बैठा रहता है। और वो बोलती है कि he has been as good as gold, और वो बहुत ही अच्छा है, ही is like angel. तो इसको आप डांटें नहीं, स्कोल्ड नहीं करें, बिल्कुल भी ना डांटें, इसको प्यार करें, ऐसा कुक लेडी से बोलती है।
Students, after completing the chapter, now it's time to do word meanings from the same chapter. Let's start.
Students, first word is amiable, और एमिएबल का मीनिंग है जेंटल, फ्रेंडली, यानी कि सौम्य और प्रिय। And next word is kennel, and kennel means a small house for pets, यानी कि जो पेट्स के लिए पालतू जानवरों का जो घर होता है उसको बोलते हैं kennel. Next word is porridge. Porridge means a dish of oatmeal boiled in water और मिल्क। इसको हम बोल सकते हैं दलिया या खिचड़ी, ये भी पेट्स के लिए ही होता है। Next word is appetite, and the meaning of appetite is hunger, यानी कि भूख। Next orchard. Orchard means fruit garden, यानी कि फलों का बगीचा। And next is clumsy. Clumsy means unskillful, inexpert, यानी कि बेढंगा, अनाड़ी। Next word is solitary, and solitary means lonely, alone, अकेला।
Next, panting. Panting means breathing heavily, that means हाफना। Next, sniffing, and the meaning of word sniffing is smell something, यानी कि सूंघना। Roam, and the meaning of this word is move aimlessly और अनसिस्टमेटिकली, यानी कि इधर उधर भटकना। Next word is meek, and the meaning of this word is humble, obedient, यानी कि नम्र या आज्ञाकारी। Parasol, and the meaning of word parasol is umbrella, छाता।
स्टूडेंट्स, अभी हमने इस चैप्टर के वर्ड मीनिंग्स को किया। Now it's time to do question answers of the same chapter. Let's start.
Students, first question is, where did the lady find the bear cub? Lady को भालू का बच्चा कहाँ मिला? How did she bring it up? उसने भालू के बच्चे का पालन पोषण या परवरिश कैसे की? And the answer is, the lady found the bear cub in the forest, half dead of hunger. It was very small. महिला को बियर कब यानी कि भालू का बच्चा जंगल में मिला और he was half dead of hunger, भूख से वो अधमरा हो चुका था और वो बहुत ही छोटा था। The lady had to bring it up on a bottle with the help of the cook. महिला ने अपने कुक की मदद से बोतल से यानी कि बोतल से दूध पिलाते हुए बियर के बच्चे को, छोटे भालू को पाला पोसा या इसकी परवरिश की। The bear grew up but he was a most amiable bear. Give three examples to prove this. Students, भालू बड़ा हुआ लेकिन वो बहुत ही फ्रेंडली भालू था। इसके थ्री एग्जाम्पल्स आपको यहाँ देने हैं जिनसे ये पता चले कि वो बहुत ही एमिएबल बियर था, फ्रेंडली बियर था। And the answer is, he was most amiable bear. Following are three examples. तीन एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं यहाँ। First one is, he used to watch the cattle grazing in a friendly way. वो कैटल को यानी कि गायों को चरते हुए बड़े ही ध्यान से, प्यार से और एक दोस्त की तरह से देखता रहता था। Second, the three dogs used to play with him, pull his ears and tease him. और दूसरा एग्जाम्पल है कि तीन डॉग्स इसके साथ खेलते थे, इसके कानों को खींचते थे, इसको परेशान करते थे अलग-अलग तरीके से। But he did not mind it, बल्कि इसको बिल्कुल भी बुरा नहीं लगता था। And the third, the children used to ride on his back. और बच्चे इसकी बैक पर बैठकर खेलना, कूदना, घूमना पसंद करते थे। Next question is, what did the bear eat? Students, यहाँ पर पूछा गया है कि भालू क्या खाता था। And the answer of this question is, the bear ate the food same as the dogs. जो पेट्स हैं, डॉग्स हैं, जो वो खाना खाते हैं बिल्कुल सेम वही खाना बेयर भी खाता था। For example porridge, bread, cabbage, potato, turnip. That means he was vegetarian. Next one is, there were two things he was not allowed to do. What were they? Students, यहाँ पर पूछा गया है कि बेयर को दो चीज़ें करने से मना किया जाता था, वो दो चीज़ें कौन सी हैं? And the answer is, he was not allowed to do the following things. उसको दो चीज़ें करने से मना किया जाता था और वो दो चीज़ें हैं pluck apples from the apple tree. Students, apple tree के ऊपर चढ़कर उसको एप्पल्स लेने से, तोड़ने से मना किया हुआ था। अगर कोई एप्पल ग्राउंड पर गिरेगा उसको ही वो खा सकता है, उसको पेड़ पर चढ़ना अलाउड नहीं था। And the second one is harm the bee hives on the tree. और जैसा कि बेयर को हनी बहुत पसंद था, शहद बहुत पसंद था, तो उसको ये चीज़ भी मना किया हुआ था कि जो ट्री के ऊपर बीज हैं उनको भी ये टच नहीं करेगा। ये दो चीज़ें बेयर को मना की गई थी। Next question is, when was the bear tied up with a chain? Why? यहाँ पर पूछा गया है कि भालू को चेन से कब बांधा जाता था और क्यों? And the answer is, the bear was tied up on Sundays. Sunday के दिन भालू को चेन से बांध दिया जाता था because his mistress used to go for a visit to her sister. क्योंकि जो उसकी मिस्ट्रेस थी, भालू के साथ जो रहती थी, वो लेडी हर संडे को अपनी बहन के घर जाती थी, इसलिए वो बेयर को चेन से बांध कर जाती थी।
Next one is what happened one Sunday when the lady was going to her sister's house. Students, इस क्वेश्चन के थ्री पार्ट्स हैं। फर्स्ट पार्ट में पूछा गया है कि एक संडे को ऐसा क्या हुआ जब लेडी अपनी सिस्टर के घर जा रही थी। And the second part is what did the lady do, उसके बाद लेडी ने क्या किया। And third, what was the bear's reaction, कि जो भी उसने लेडी ने किया उसके बाद बेयर का क्या रिएक्शन था। So the answer of the question is when the lady was going to her sister's house, she heard sound of cracking branches behind her. जब वो महिला अपनी बहन के घर जा रही थी तो उसको ब्रांचेज में से, पेड़ों में से कुछ आवाज़ आनी स्टार्ट हुई। She saw the bear, उसने वहाँ पर बेयर को, भालू को देखा। She was angry at him for having left the room, और वो उसके साथ बहुत गुस्सा हुई कि वो यहाँ पर क्यों आया है। She hit him with her parasol, parasol means umbrella, और उसने उसको अपने अम्ब्रेला से मारा। The bear turn around and began to walk back, और इसके बाद भालू वापस घर चला जाता है। Next question is why was the bear looking sorry for himself in the evening? Evening में भालू अपने आप के लिए क्यों दुखी था, क्यों सॉरी था? And the answer is the bear was looking sorry for himself in the evening because he had been chained whole day. भालू अपने आप के लिए इसलिए परेशान था, इसलिए दुखी था क्योंकि वो पूरे दिन से चेन से बंधा हुआ था। Maybe he had been waiting for his mistress to come, set him free and give some reward for his gentleness. और वो ऐसा भी कुछ सोच रहा था कि उसकी मिस्ट्रेस आए, वो उनका वेट कर रहा था और वो उसको फ्री करे और वो पूरे दिन उसका जो जेंटलनेस है वो अच्छे से जो रहा है उसके लिए उसको कुछ ना कुछ रिवार्ड दे, ये भी मन में सोचकर परेशान हो रहा था। Next question is why did the cook get angry with her mistress? उस लेडी की जो कुक थी वो उससे क्यों गुस्सा थी? And the answer is the cook got angry with her mistress because the mistress was scolding the bear for following her to the forest. Students, लेडी की जो कुक थी वो इसलिए उसके साथ गुस्सा थी क्योंकि उसको लग रहा था कि जो मिस्ट्रेस ने बेयर को डांटा है उसका पीछा करने के लिए जंगल में, वो उसको नहीं डांटना चाहिए था, इसलिए कुक उससे एंग्री थी। The cook told her that he did not leave the room any time. और कुक मिस्ट्रेस को बताती हैं कि जो बेयर है वो अपने रूम को कभी भी नहीं छोड़ता है। And had been sitting here gently all day long, और हमेशा ही बड़े आराम से पूरे दिन यहाँ पर बैठा रहता है, इसीलिए कुक मिस्ट्रेस से एंग्री थी। Next question is give the character sketch of the bear in the story. Students, हमें यहाँ पर बेयर के करेक्टर के बारे में बताना है। And the answer of the question is the bear was brought up on milk. Bear को दूध से बड़ा किया गया, उसको बोतल से दूध पिलाया गया। He ate only vegetarian food, और वो सिर्फ वेजिटेरियन फूड ही खाता था। He never tasted meat, उसने कभी भी मीट को टेस्ट नहीं किया था। He never attacked the animal. Students, वो बड़े प्यार से ही सब एनिमल्स को देखता था, उसने कभी भी उनको अटैक नहीं किया था। The children enjoyed a ride on his back, और बच्चे उसकी बैक पे बैठकर बड़ी मज़ेदार राइड लेते थे। The dogs played with him and pulled his ears, और जो थ्री डॉग्स थे वो इसके साथ खेलते थे, इसको टीज करते थे, इसके ईयर्स को खींचते थे, लेकिन कुछ भी बोलता नहीं था, बहुत ही जेंटल था ये bear. He always quite friendly with children and other animals. ये सभी के साथ, चाहे बच्चे हों, एनिमल्स हों, बीस्ट हों, ह्यूमन बींग्स हों, सभी के साथ बहुत ही जेंटल था। वेरी एमिएबल बेयर था। He was a gentle animal. ये बहुत ही सॉफ्ट और जेंटल एनिमल था। He was the favourite of both the lady and the cook. Students, ये दोनों ही जो लेडीज थी, इसकी मिस्ट्रेस और उसकी कुक, दोनों का ही बहुत ही ज़्यादा फेवरेट था। That means the bear was very amiable animal. Okay, now we will do some multiple choice questions. That means MCQs. Let's start. When did his mistress went to meet her sister? Students, यहाँ पे पूछा गया है कि वो लेडी कब अपनी बहन के घर जाती थी। And there are four options. Option A is every Monday, B every Tuesday, C every Sunday and D every Saturday. So the answer is option C, every Sunday. यानी कि वो लेडी अपनी सिस्टर को एवरी संडे मिलने जाती थी। Next question is who lived with the lady. इस लेसन में ये पूछा गया है कि लेडी के साथ कौन रहता था। And first option is a beggar, second her sister, third her mother and fourth one is a bear cub. So students, option D is the right answer, a bear cub. A bear cub lived with the lady. Next question, what did the bear eat? भालू क्या खाता था? First one is vegetables, second fruit, third bread and fourth all of the above. Students, इस स्टोरी में हमें बताया गया है कि the bear was fully vegetarian, तो इसका आंसर बनेगा option D, that means all of the above. वो ये सब कुछ खाता था जो डॉग्स खाते हैं।
स्टूडेंट्स, आज हमने सेवेंथ क्लास का एक और चैप्टर किया, The Bear Story. I hope आप सबको ये बड़े अच्छे से समझ आया होगा। इसके वर्ड मीनिंग्स आपको याद करने हैं, इसके क्वेश्चन आंसर्स भी आपको याद करने हैं। We will meet in the next video for next chapter. Till then, नमस्कार।